Hello Dosto, welcome back to knowledge update YouTube channel. दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपका व्हाट्सएप में कोई भी मैसेज आ रहा है, कोई भी मैसेज करते हैं तो ऐसे क्या होता है, ऊपर से जैसे क्लिक करते हो तो notification आ जाता है और कौन मैसेज करता है, क्या मैसेज करता है, सब कुछ दिखाई देते हैं। जैसे कि अभी मेरे फ़ोन में ये नहीं दिखाई दे रहा है, व्हाट्सएप का सिर्फ सिंबल आया है और व्हाट्सएप जैसे ओपन करने के बाद ही जाके जैसे ओपन करता हूँ उसके बाद पता चलता है हाँ प्रिया ने मैसेज किया है। तो अभी मैं देखो, देखो मैं फिर से दिखाता हूँ। जैसे मैं इस फ़ोन से इस फ़ोन में मैसेज करता हूँ, व्हाट्सअप में हाई मैसेज किया, फिर से हेलो मैसेज किया, देखो दो मैसेज किया, फिर ऊपर से करता हूँ, ये देखो व्हाट्सअप थ्री न्यू मैसेज दिखा रहा है, लेकिन किसने मैसेज किया ये पता नहीं चल रहा है, मतलब notification नहीं दिखा रहा है। क्या यही प्रॉब्लम आपके साथ हो रहा है? तो इस वीडियो को, इस वीडियो को ध्यान से देखना, इस वीडियो में बताऊंगा ये प्रॉब्लम को कैसे सही कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो बस आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आपको सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो वीडियो देख रहे हो सिंपली नीचे कमेंट बॉक्स आएगा तो ऐड ए कमेंट बॉक्स में आपको यहाँ पे एक कमेंट कर देना है व्हाट्सएप, फिर लिख देना है आपको notification, whatsapp notification, फिर लिख देना है not showing. ये एक कमेंट आपको कर देना है। जैसे ये कमेंट कर दोगे कमेंट हो जाएगा। कमेंट हो जाने के बाद उसके बाद अभी आपको करना क्या होगा, जो आपका व्हाट्सअप है सबसे पहले व्हाट्सअप में आना है। व्हाट्सअप में आने के बाद जो आपका फ़ोन का थ्री फुल स्टॉप होगा, थ्री फुल स्टॉप पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे अकाउंट रहेगा, प्रिवेसी रहेगा, तो आपको करना क्या होगा, अकाउंट पे, सॉरी प्रिवेसी में क्लिक कर देना होगा। प्रिवेसी में क्लिक कर देने के बाद नीचे आ जाना होगा, फिर फिंगरप्रिंट लॉक रहेगा, तो आपका जो फिंगरप्रिंट लॉक है ये ऑफ रहेगा। तो आपको करना क्या होगा, फिंगरप्रिंट लॉक को इसको पहले इनेबल कर देना होगा। इनेबल कर देने के बाद उसके बाद देख सकते हो शो कंटेंट इन notification, ये शायद ऑफ है आपका, जिसकी वजह से जो कोई भी मैसेज आता है वो नहीं दिखाई देते कि इसने मैसेज किया। तो आपको करना क्या होगा, शो कंटेंट इन notification इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देने के बाद फिर फिंगरप्रिंट को आप ऑफ कर सकते हो। और फिर उसके बाद देखो अभी मैं अभी बैक आ जाता हूँ। बैक आ जाने के बाद अभी जो कोई भी मुझे मैसेज करेगा, जैसे कि हाई हेलो, ये देखो जो भी मैसेज किया ऊपर से क्लिक करता हूँ तो देखो यहाँ पे notification आ रहा है कि हाई हेलो किसने मैसेज कर रहा है। पहले सिर्फ व्हाट्सअप वन न्यू मैसेज आता था, लेकिन अभी किसने मैसेज किया और क्या मैसेज किया ऊपर से ही देख सकते हो, देख सकते हो। तो यही वो सेटिंग है जो व्हाट्सअप के अंदर ही है। तो ये सेटिंग को शायद आपका ऑफ है और ऑन कर दो। ऑन कर देने के बाद आपका ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना।